बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं Darzi Online की जानिब से मास्टर कासिम, आप सबका भाई। जी तो व्यूअर्स, आज मैं आपको सिखाने जाऊंगा, ये एक Double Shirt है, इसकी मैं आज आपको मुकम्मल कटिंग सिखाऊंगा। व्यूअर्स, मैं आपको दो तरीकों से ये कटिंग सिखाऊंगा। मेरा ये दावा है, जिस तरह मैं आपको कटिंग सिखाऊंगा पूरे यूट्यूब पे आपको पहले किसी ने नहीं सिखाई होगी। चलो वीडियो शुरू करते हैं। ये हमारी लंबाई है, ये हमारे बाजू हैं, ये हमारे तीरे का साइज़, ये चेस्ट साइज़, ये कमर साइज़, ये हिप का साइज़, घेरे का साइज़ ये है। आर्म होल हमारा इस तरह सात इंच आएगा, इस तरह साढ़े आठ आएगा। साइड सिलाई हमारी तेरह इंच आएगी, यहाँ से यहाँ तक। बाजू मुड़ी हमारी साढ़े पाँच आएगी। ये हमारी Lining का कपड़ा व्यूअर्स, ये हमारी Lining का कपड़ा ढाई गज कपड़ा है ये Lining का। ये इस तरह बिछा के सबसे पहले घेरे का निशान लगाएंगे। ये घेरा हमारा तेईस इंच है, ये तेईस इंच पे मैंने निशान लगा दिया। अब तीन इंच बढ़ा के निशान लगाएंगे, ये मैंने छब्बीस पे निशान लगा दिया। तेईस घेरा है, मैंने तीन इंच बढ़ा के निशान लगाया छब्बीस पे, छब्बीस इंच मैंने कटिंग कर लिया। इसी तरह से कन्नी उतार लेंगे। अब अच्छी तरह इस कपड़े को प्रेस करके इसकी मियानी लगा लेंगे। ये मैं इस तरह से मियानी लगा लूँगा इसकी। वीवर सबसे पहले लंबाई का निशान लगाएंगे। उनतालीस इंच हमारी लंबाई है, ये मैंने लंबाई का तैयार निशान लगा लिया। सात इंच पे आर्म होल का निशान आएगा हमारा, साढ़े चौदह तैयार पर कमर का निशान आएगा। साढ़े चौदह पे मैंने निशान लगा लिया। अब जो साइड सिलाई हमारी तेरह इंच तैयार आएगी, ये मैंने तेरह पे निशान लगा लिया। अब इन निशानों को आपस में मिलाएंगे। ये हिप का निशान हमारा, ये हमारा कमर का निशान, ये हमारा आर्म होल का निशान और ये आखिरी हमारा शोल्डर का निशान, ये नीचे हमारा घेरे का निशान। तीरा हमारा शोल्डर यानी कि चौदह इंच है, ये मैंने सात पे निशान लगाया, तीन सूत्र दबाव रखा मैंने। इसी तरह नीचे सात पे निशान लगा के ये तीन सूत्र मैंने दबाव रख लिया। चेस्ट हमारी उन्नीस से साढ़े नौ पे निशान लगाऊंगा। कमर हमारी सोलह है, आठ पे निशान लगाऊंगा। हिप हमारी बाईस है, ग्यारह पे निशान लगाऊंगा। घेरा हमारा तेईस है, साढ़े ग्यारह पे निशान लगा दिया मैंने।
वीवर्स, अब इस तरह से निशान मिलाएंगे। ये बाहर वाला निशान जो शोल्डर का हमारा इस तरह से मिला लेंगे। अब इस निशान से एक इंच अंदर निशान लगा लेना आपने, जो हमने बाहर निशान लगाया उस निशान से एक इंच अंदर निशान लगा के इस तरह निशान खींच लेंगे। अब इसी तरह शोल्डर से नीचे को पौना इंच डाउन करेंगे। ये पौना इंच नीचे निशान लगा के सेंटर से साढ़े तीन पर निशान लगा के ये साढ़े तीन पे निशान लगाया, इस निशान को इस निशान के साथ मिला देंगे इस तरह से। अब आर्म होल की गुलाई कर देंगे। इस तरह से आपने आर्म होल की गुलाई कर देनी। अब चेस्ट के निशान को कमर के निशान के साथ मिलाएंगे, कमर के निशान को हिप के निशान के साथ मिलाएंगे, हिप के निशान को घेरे के निशान के साथ मिला लेंगे। ये हिप का निशान हमारा तैयारी का। अब आधी इंच ऊपर से छोड़ के, शोल्डर से आधी इंच छोड़ के कटिंग करेंगे। आर्म होल निशान के बिल्कुल ऊपर कटिंग होगा इस तरह। इसी तरह बैक ऊपर से बिल्कुल बराबर फ्रंट के नीचे वाली जगह से आपने पौना इंच डाउन करनी, फ्रंट से पौना इंच बाहर की तरफ हो। ये कटिंग कर लेंगे दबाव छोड़ के। ये कट हमारा तैयारी का हिप का। ये आर्म होल पूरा कर लेंगे। ये देखें साढ़े आठ हमारा वैसे ही पूरा बिल्कुल पूरा है। ये देखें इस तरह घुमा के देखें साढ़े आठ तैयार है हमारा। वीवर्स, ये हमारी नीचे वाली Lining जिसको शमीज़ बोलते हैं वो मैंने कटिंग कर दी। अब ऊपर वाली Kameez Cutting करेंगे। ये मोटा टावल, ये टावल आपने Double कर लेना है, अगर नहीं तो है, है तो सिंगल ही कर लें। ये टावल बिछा के उसके ऊपर ये प्रेस करेंगे। वीवर्स, ये टावल बिछाने का मकसद ये है कि ये हमारी मोतियों वाली Kameez है, ये इस तरह अच्छी तरह प्रेस हो जाती है। ये देखें, ये दिखा दूँ आपको, ये मोती कट मोती लगे हुए, ये कट मोती टावल के अंदर चले जाएंगे और ये प्रेस अच्छी तरह हो जाएगी। इस तरह आपने बिछा लेना, कट मोती टावल के अंदर चले गए, इस तरह प्रेस कर लें। वीवर्स, ये छोटी छोटी बातें आपको किसी ने नहीं समझानी, वीडियो तो बहुत लंबी हो जाती है लेकिन ये बारीकी की बातें हैं, ये समझानी पड़ती हैं। आपने सीधी साइड बाहर की तरफ कर लेनी है, जो मोतियों वाली सीधी साइड है वो बाहर की तरफ करनी है। बाहर की तरफ करके इस तरह से म्यानी लगा लेनी। वीवर, ये तरीका नंबर एक है, आपको समझा रहा हूँ। म्यानी लगा के इस तरह जो Aster है आपने इसके ऊपर रख के इस तरह कटिंग कर लेना। ये है तरीका नंबर एक। जो दूसरा नंबर तरीका है वो ये है, आपने इसको खोल के बिछा लेना।
ये हमारी Lining, ये इसके ऊपर इस तरह से बिछा के सेंटर लाजमी करना, सेंटर लाजमी करके आपने इसको सुई के साथ कच्चा कर लेना। ये तरीका नंबर बता रहा हूँ आपको। ये लंबाई का निशान हो गया हमारा, ये लंबाई तैयार उनतालीस इंच, ये निशान लगा लिया ऊपर और नीचे, ये हमारा तैयारी का निशान है। ये Aster जो Lining हमने कटिंग की थी इस तरह से बिछा लेंगे। बिछा के ये मैं सेंटर करूँगा, ये सेंटर के साथ आपने सेंटर मिलाना इस तरह से। ये तरीका नंबर एक है हमारा। तरीका नंबर दो मैं आपको बाद में समझा देता हूँ। ये देखें सेंटर में सेंटर आपने मिला के इस तरह से आर्म होल देख लें, दोनों बराबर हैं, दोनों आर्म होल बराबर हैं। अब सुई के साथ कच्चा कर लेंगे। वीवर्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दिया करें। लाइक में आपका कोई खर्चा नहीं आता। दो दिन लगे मुझे ये वीडियो बनाने में, तो इतना तो मेरा हक है, एक लाइक कर दिया करें, कंजूसी ना कर, किया करें इतनी। सेंटर में कच्ची करने के बाद दोनों साइडों पर कच्ची कर लेंगे। ये इसी तरह मैंने दोनों साइडों पर कच्ची कर लिया। वीवर्स, एहतियातन मैं चौक्स पर भी एक कच्ची डाल लेता हूँ अलहदा से, उससे चौक में सरवट वगैरह नहीं आते। आप भी इधर चौक के ऊपर कच्ची डालना चाहते तो डाल लें, अगर नहीं डालनी तो कोई इशू नहीं है, मैं एहतियातन डाल लेता हूँ। इससे चौक में कभी सरवट वगैरह नहीं आएंगे। अगर आप काम अच्छा करेंगे तो आप शहर के किसी भी कोने में जाके बैठ जाएं तो कस्टमर आपको ढूंढ ही लेता है। मेरा मतलब है कि आपको हर तरह अच्छे से अच्छा काम समझाऊं, करना ना करना आपकी मर्ज़ी है। ये कच्ची डाल गई। अब Aster के बिल्कुल साथ Lining के साथ रख के कटिंग कर देंगे। ये कटिंग हो गई। ये लंबाई चेक कर लेंगे। ये देखें लंबाई हमारी तैयार है, पहले से निशान लगाए थे लेकिन फिर भी दिखा दूंगा आपको। ये लंबाई हमारी 39 तैयार। वीवर्स, ये हमारा तैयारी का निशान। Aster अलहदा से, Aster हमारे Lining अलहदा से सिलाई लग जाएगी। नीचे वाले कपड़े को आधी इंच छोड़ के बाकी मैं कटिंग कर लूँगा। नीचे वाले कपड़े को हमारे अलहदा फोल्डिंग लगेगी इस तरह से। ये हमारा Aster तैयार होगा। वीवर्स, ये हमारी बैक। ये तरीका नंबर दो आपको समझाऊंगा। एक तरीका मैंने आपको पहले समझा दिया, जो सा आपको पसंद है आप उसी तरीके से काम कर लीजिएगा।
ये तरीका नंबर दो है, ये मैंने लंबाई का निशान लगा लिया। ये कपड़ा हमारा Double है, फोल्ड है, म्यानी लगा ली हुई। ये लंबाई का निशान हमारा तैयारी का निशान आ गया। अब जो Aster जो Lining हमने कटिंग की थी उसको इस तरह से इसके ऊपर बिछा के इस तरह, ये तरीका नंबर दो हमारा, ये देखें इस सेंटर के साथ आप सेंटर में लाएं इस तरह, म्यानी के साथ म्यानी मिली हो आपकी। अब ये कटिंग कर लेंगे। वीवर्स जोन सा आपको तरीका पसंद है वो कर लीजिएगा, मेरा काम है आपकी रहनुमाई करना, बाकी आप ज़्यादा समझदार हैं, जोन सा आपको तरीका पसंद है वो कर लीजिएगा। ये नीचे से आधी इंच दबाव छोड़ दिया मैंने। एक कट आपने लाजमी लगाने, ये कट बहुत ज़रूरी है, ये कट लाजमी लगा लेने हैं आपने। ये कमर का कट, ये हिप का, ये घेरे का, ये कट लाजमी आपने कट के साथ कट मिलाने। ये हमारी लंबाई तैयार, Aster अलहदा से सिलाई लगा लेंगे और नीचे वाले को अलहदा फोल्डिंग लगा लेंगे अंदर की तरफ ही। ये हमारी लंबाई तैयार है 39 इंच। जो सा आपको तरीका इजी लगे वो कर लें। ये बाजू है हमारे, बाजू Double बाजू, दो बाजू हैं हमारे, इस तरह जोड़ के आपने आगे तैयारी का निशान लगाया, ये तैयार निशान है हमारा। ये बाजू 24 इंच बाजू तैयार हमारा, ये मैंने निशान लगा दिया। साढ़े तीन पे निशान लगाऊंगा मैं, साढ़े तीन पे निशान लगा के आर्म होल का निशान लगाएंगे सात पे, सीधा सात इंच पे निशान लगा के ऊपर से इधर से साढ़े तीन पे निशान लगाऊंगा। साढ़े तीन पे निशान लगा के इस निशान को इस निशान के साथ इस तरह मिला देंगे। बाजू मूरी का निशान लगाएंगे आगे, साढ़े पाँच पे निशान लगाया। आप बाजू मूरी बड़ी छोटी कर सकते हैं अपने हिसाब से। अब चपटी के साथ इस तरह से शेप दे देंगे। अब आध इंच दबाव छोड़ के मैंने ये कटिंग कर लिया, दबाव छोड़ के मैंने कटिंग कर लिया ये कट तैयारी का। अब फ्रंट की छांट उतार देंगे। ये फ्रंट वाली साइड से पौना इंच इस तरह से, ये जो दो पल्ले हमने कटिंग किए ये हमारे फ्रंट पे आएंगे। ये सीधा सात इंच आर्म होल हमारा, ये क्रॉस साढ़े आठ पूरा आएगा। लीजिए वीवर्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक कर दें और शेयर कर दिया करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और अपने इस चैनल का। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।